फर्जी पहचान बताकर धोखा धड़ी करने के कहानिया आपने अक्सर सुनी होंगी लेकिन हैरानी तब हुई जब UP की एक DSP इस फर्जी वाड़े का शकार हो गई और ये धोखा किसी और ने नहीं बलकि उसी शक्स ने दिया जिसे अधिकारी ने अपना सब कुछ मान लिया था ये कहानी है उतरप्रदेश के गाजियाबाद की जहां एक महिला डिप्टी SP के साथ फर्जी IRS अधिकारी बनकर शादी करने और लाखो रुपई की धोखा रड़ी करने का संसनी खेज मामला सामने आया है जब शादी के बाद महिला पुलिस अधिकारी को अपने साथ हुए इस बड़े धोखे की जानकारी हुई तो उनके पैरो तले जमीन खेसक गई इसके बाद अधिकारी ने धोखे बाद पती से तलाक तो ले लिया लेगिन वो इसके बाद भी अपनी पतनी की नाम पर लोगों से ठगी करता रहा इससे तंग आकर डिपटी एसपी ने गाजियबाद के कौशामबी थाने में पूर पती के खिलाब केस दर्ज करा दिया है जिसकी चर्चा हरोर हो रही है दरसल धोखदरी का शिकार महिला पुलिस अधिकारी के नाम स्टेश्था ठाकूर है जो की साल 2012 बैच की PPS अधिकारी है स्टेश्था इस वक्त UP की शामली में तैनात है वो काफी तेज तर्राद पुलिस अधिकारी के रूप में पहचानी जाती है लोग उन्हें लेडी सिंगम के नाम से भी जानते हैं गाजियबाद के कौशामबी थान में उनके द्वारा दी गई शिकायत के अनुसार साल 2018 में उनकी शादी रोहित राजनाम के शक्स से हुई थी रोहित से उनकी मुलकात एक मेट्रोमोनियल साइट के जरिये हुई उसने खुद को 2008 बैच का IRS अधिकारी बताया और राची में डिप्टी कमिशनर पद पर अपनी तैनाधी बताई थी महिला पुलिस अधिकारी की परिजोनों ने आरोपी ठक के बारे में जाँच परताल भी की थी लेकिन सवाल यही है कि आके रोहित अपनी पहचान बदल कर शादी करने में सफल कैसे हो गया दरसल साल 2008 में सच में रोहित राजनाम का एक व्यक्ति IRS के लिए चैन हुआ था यह बात भी सच थी कि राची में उसकी तैनाती बताई डिप्टी कमिशनर हुई लेकिन जिस रोहित से DSP की शादी हुई थी यह वो वाला रोहित नहीं था यानि कि वो रोहित जिससे DSP की शादी हुई वो एक अलग व्यक्ति था और जिस रोहित का IRS के लिए चैन हुआ वो एक अलग दोनों में बस नाम की समानता थी इस कारण से सारा उलट फेर हो गया शादी से पहले उनके परिजनों ने ठक के बारे में जांच परताल भी की उसमें पता चला कि 2008 में रोहित राज नाम का एक शक्स IRS के पद पर चैन हुआ उसकी तैनाती राची में बताओ डिप्टिक कमिशनर सही पाई गई मतलब कि ये सब कुछ मिलते जुलते नाम की वज़े से हुआ जिसका फाइदा उठाकर आरोपी ने स्ट्रेस्था ठाकूर के साथ धोख धड़ी की अब आप सोच रहे होंगे कि 2020 में तलाग के बाद अब क्यों स्ट्रेस्था ठाकूर ने केस दर्च करवाया तो बदा दे कि रोहित राज की तरफ से लगतार ठगी की वारदातें बढ़ती जा रही थी स्ट्रेस्था ठाकूर के पास इसको लेकर कई शिकायतें आने लगी थी जिसके बाद परिशान होकर स्ट्रेस्था ने पूरपती के खिलाब मुकदमा दर्च करा दिया स्ट्रेस्था ठाकूर ने पूरपती रोहित राज सिंग के अलावा ससुर वकीर शरण सिंग और रोहित के भाई संजीत सिंग के खिलाब भी केश दर्ट कराया है रोहित मूल रूप से बिहार के नवादा जिले कर रहने वाला है और फिलाल गाजियाबाद में रह रहा है NBT Online की रिपोर्ट